Shree Shivay नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। रविवार के दिन बहुत अधिक दुर्लभ संयोग हो रहे हैं। पुष्य नक्षत्र है, सर्वार्थ सिद्ध योग है और अपने आप में पूर्णिमा, जो माघ पूर्णिमा सबसे बड़ी मानी जाती है। गुरु जी के दो उपाय, एक स्वास्तिक का है जो आप अपने घर पर ही करें, दूसरा उपाय अपने बच्चे के हाथ से आप सभी को करवाना है शिव मंदिर में जाकर। पहला उपाय देर ना करते हुए आप सभी को बताना चाहूँगी। पहला उपाय इस तरह से है, जहाँ पर भी आप अपने घर में ही माता लक्ष्मी जो कि पूर्णिमा के दिन पूजी जाती हैं, भगवान सत्यनारायण अर्थात भगवान जो श्री हरि विष्णु है उनके ही अवतार हैं, तो उनका पूजन किया जाता है या सामान्य तौर पर श्री हरि विष्णु की ही प्रतिमा फोटो रखकर उनका पूजन किया जाता है। तो आप सभी को उनके साथ माँ लक्ष्मी को भी जरूर से विराजमान करना है। माँ लक्ष्मी की जो प्रतिमा फोटो है सबसे पहले उनको आप सभी को हल्दी कुमकुम इत्यादि समर्पित करनी है। सबसे महत्वपूर्ण जो महिलाएं जानती हैं पूर्णिमा के व्रत की महत्वता, वह अद्भुत है और वह उनका पूजन भी करती है। प्रत्येक महिला को गुरुजी कहते हैं इस दिन खीर बनानी है घर में, इससे सौभाग्य में वृद्धि होती है और धन धान्य में भी वृद्धि होती है। तो आप सभी को सबसे पहले हल्दी और कुमकुम का तिलक लगाना है माता लक्ष्मी को, ठीक है। इस दिन लक्ष्मी का पूजन किया जाता है। एक दीपक प्रज्वलित करना है, माता लक्ष्मी को हल्दी कुमकुम का तिलक लगाना है। कोई भी आपको मंत्र आता हो, महालक्ष्मी नमो नमः कह सकते हैं या महालक्ष्मी या ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र को बोल सकते हैं। आप सभी को इस मंत्र को बोलते हुए सबसे पहले हल्दी और कुमकुम जो भी हो आपको, या तो हल्दी से बना लीजिए या कुमकुम से बना सकते हैं। हल्दी का जो है सबसे शुभ माना जाता है, तो हल्दी माँ लक्ष्मी को लगानी है। फिर उसी हाथ से आप सभी को सबसे पहला स्वास्तिक अपनी तिजोरी में बनाना है या दुकान का गल्ला या जहां पर भी अपना ऑनलाइन ऑफलाइन आप काम करते हैं, सबसे पहले वहां पर एक स्वास्तिक का आपको निर्माण कर लेना है। दूसरा स्वास्तिक आपको उसी कुमकुम या हल्दी से जिससे भी बना रहे हैं आप, वह आपको दूसरा स्वास्तिक अपने रसोई घर में बनाना है। अगर दोस्तों आप रसोई घर में बनाएंगे तो माँ अन्नपूर्णा जो पार्वती जी की ही अवतार हैं, धन धान्य में वृद्धि करेंगी और सभी सुखों को प्रदान करेंगी। पहला स्वास्तिक आपको अपनी तिजोरी के आसपास या दुकान के गल्ले के आसपास बनाना है। दूसरा स्वास्तिक आपको अपनी रसोई घर में बनाना है, ठीक है। तीसरा स्वास्तिक आप सभी को अपने घर के मुख्य द्वार पर बनाना है। बस यही तीन स्वास्तिक पूर्णिमा के दिन प्रत्येक महिला को या पुरुष को जो भी घर में पूजा करते हैं जरूर से बनाना है। और साथ ही दीपक भी जरूर से लगाना है। एक अपने घर के मुख्य द्वार पर लगाना है, एक जहां पर आप श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी का पूजन करेंगे वहां पर लगाना है। तीसरा दीपक आपको शिव मंदिर में घी का जरूर से लगाना है। माँ लक्ष्मी के नाम का जो दीपक है वह लंबी बत्ती का लगता है और साथ ही भगवान शिव के नाम का जो दीपक लगता है वह गोल बत्ती का लगता है। तो यह उपाय आपको जरूर से पूर्णिमा के दिन सुबह से लेकर शाम तक जब आपको समय मिले तभी इस उपाय को कर लीजिएगा।
तो यह दो उपाय है, यह पहला उपाय है। दूसरा उपाय गुरुजी कहते हैं, गुरु पुष्य नक्षत्र में खास तौर पर माताएँ अपने बच्चे के लिए करें, इससे बच्चा तीव्र बुद्धि का होगा। कैसे करना है ध्यान से सुनिए। बच्चा किसी न किसी तरह से बुद्धि से कमजोर है तो आप सभी को एक पान का पत्ता ले लेना है। पान के पत्ते में आप सभी को माता सरस्वती, इंद्राणी और माँ पार्वती के नाम की तीन टिक्की लगा लेनी है पीले चंदन से, ठीक है। अपने बच्चे के हाथ से यह कार्य करवाएं। उसके बाद महादेव के मंदिर में इसे अपने बच्चे के हाथ से समर्पित करवा दें। यकीन मानिए दोस्तों, जीवन के सभी कष्ट मिटेंगे और बच्चा निरंतर उन्नति करेगा। जो यह पुष्य नक्षत्र होता है कई समय बाद आता है और अपने आप में अद्भुत होता है, तो आप सभी को यह कार्य करना है। उसके बाद जो है उसी महादेव के मंदिर में आप सभी को तीन बेलपत्र और पांच समी पत्र इसके बाद समर्पित करने हैं। यही पूरे पूरी प्रक्रिया है इस उपाय को करने की। यकीन मानिए आपके जीवन के सभी कष्ट मिटेंगे और मनोकामना पूर्ण होगी। सामान्य तरह से बेलपत्री समर्पित करनी है और सामान्य तरह से समी पत्र समर्पित करने हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पान का पत्ता आराम से बाजार में मिल जाता है, उसके ऊपर आप सभी को तीन टिक्की लगानी है, ठीक है। बस यही सरल उपाय है जो आप सभी को अपने बच्चे के हाथ से इस पूर्णिमा के दिन कराना है और साथ ही स्वास्तिक जरूर से बनाना है। आप सभी के जीवन में सभी कष्ट मिटेंगे, रिद्धि सिद्धि का घर परिवार पर वास होगा और सभी कार्य बनते चले जाएंगे। धन धान्य में वृद्धि होगी, कर्ज इत्यादि है, धन संपदा रुकती नहीं है, तो उन सभी में आपको बरकत मिलेगी और जीवन में स्वयं ही सुख शांति आती जाएगी। तो इस तरह से यह उपाय था, आपके लिए मददगार रहा हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर से करें। जय माता दी।